प्रिय छात्रों नमस्कार, unlock study के दसवीं कक्षा के गणित में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग class टेंथ मैथ के प्रश्नावली चार दशमलव दो के प्रश्न संख्या एक के तीसरे भाग को सॉल्व करेंगे। तो आइए प्रश्न को पढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या एक है, गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। और यहाँ हमारे पास द्विघात समीकरण दिया हुआ है, तो सबसे पहले इसको लिख लेते हैं। तो लिखेंगे हल दिया है अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो बराबर शून्य। देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, अंडर रूट दो, ठीक। तो एक्स स्क्वायर के गुणांक में अंतिम पद से गुणा करेंगे, चाहे एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ भी हो, ठीक है। तो इधर हम लोग रफ कार्य करेंगे, इसके लिए एक लाइन खींच लेते हैं, ठीक। तो पाँच अंडर रूट दो, पाँच अंडर रूट दो में गुणा करेंगे अंडर रूट दो से, ठीक है। यहाँ कुछ नहीं है तो एक मान लेते हैं, और अंडर रूट के बाहर जो है इसका गुना रूट के बाहर के साथ होगा और अंडर रूट का गुना अंडर रूट के साथ होगा, ठीक है। तो पाँच एकम क्या हो जाएगा पाँच, ठीक, गुना का साइन देंगे, और अंडर रूट दो में जब हम अंडर रूट दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा अंडर रूट चार, ठीक। तो पाँच गुने, और इसको जब हम रूट से बाहर करेंगे तो कितना आएगा दो आएगा, तो पाँच दूना क्या हो जाएगा दस, ठीक है। यानी कि इस दोनों का गुना करके कितना आया दस आया, ठीक है। अब इस दस का गुणनखंड करना है जैसे आप लघुत्तम निकालते हैं, ठीक है। तो दो पंचे दस, ठीक है, क्या आया दो और पाँच, ठीक है। देख लेते हैं कि दो और पाँच को गुना करने पर दस आता है क्या, तो पाँच गुने दो कितना आता है दस, दस आ गया, ठीक। अब पाँच और दो को जोड़ने पर या घटाने पर ये बीच वाला आना चाहिए प्लस सात, ठीक है। तो पाँच प्लस दो बराबर सात आ गया। इसका मतलब यह है कि पाँच और दो क्या है, परफेक्ट संख्या है हमारे इस समीकरण के लिए, ठीक है। तो लिखेंगे अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर और लास्ट वाला जैसे है वैसे ही लिखेंगे पाँच अंडर रूट दो बराबर शून्य, ठीक है। और ये जो बीच में सात एक्स है इसको चेंज कर देंगे पाँच प्लस दो में, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाँच एक्स प्लस दो एक्स, ठीक है, प्लस है तो प्लस लगा देंगे इसका, ठीक है। अब मेरे पास एक दो तीन चार पद हो गया, पहले था तीन पद, एक दो तीन, ठीक। अब दो पद को अलग कर लेंगे और दो पद को अलग कर लेंगे। अब बारी आती है कॉमन लेने की, तो कॉमन कैसे लेते हैं इसको भी समझ लीजिए और अच्छे से देखिएगा, ठीक है। बहुत आसान तरीके से हम आपको समझा रहे हैं। यहाँ क्या है अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर, क्या है अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस का पाँच एक्स, ठीक है। तो इसका गुणनखंड करेंगे, अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर है इसलिए इसको दो बार लिखेंगे, प्लस है तो प्लस देंगे, पाँच एक्स है तो गुना में करके लिखेंगे, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि इस चिन्ह के इस तरफ और इस तरफ ऐसा क्या है कि दोनों तरफ है, तो एक्स एक्स दोनों तरफ है, तो इसी एक्स को हम लोग कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या बचा अंडर रूट दो एक्स, अंडर रूट दो एक्स, ठीक है। और इधर क्या बचा तो पाँच, तो एक्स कॉमन लेने पर बचता है अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच, ठीक है। और फिर इधर कॉमन लेंगे तो इधर है दो एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो, ठीक है, इसमें कॉमन लेना है। अब देखिए दो का मतलब क्या होता है, तो यहाँ अंडर रूट दो और अंडर रूट दो का जब हम गुना किए थे तो कितना आया था, अंडर रूट चार, और इसको तोड़े थे तो आया था दो। इसका मतलब यह है कि हम दो के जगह पर अंडर रूट दो गुने अंडर रूट दो लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा अंडर रूट दो गुने अंडर रूट दो गुने एक्स प्लस पाँच गुने अंडर रूट दो, ठीक। अब फिर इसमें देखना है कि इस तरफ और इस तरफ क्या है, तो अंडर रूट दो इधर भी है और इधर भी है, ठीक है। तो इसी को हम लोग कॉमन लेंगे, तो इसमें क्या बचेगा, अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच, ठीक है। जब हम अंडर रूट दो कॉमन लेते हैं तो क्या बचता है, अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर शून्य। इसके बाद अंदर का संख्या देखना है कि दोनों संख्या एक जैसा है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ दोनों संख्या एक जैसा है, अगर अलग अलग है इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं आप लोग गलती कर रहे हैं, इसलिए अलग अलग संख्या आ रहा है, ठीक है। तो एक संख्या को लिखेंगे, ठीक है, दोनों को नहीं लिखेंगे, अंडर रूट दो एक्स प्लस का पाँच और बाहर क्या है एक्स प्लस अंडर रूट दो, एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर शून्य। अब इसके बाद इसको दो पार्ट में कर लेंगे अपनी सुविधा के हिसाब से, और अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर शून्य और ये हो जाएगा एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर शून्य, ठीक है। तो यहाँ अंडर रूट दो एक्स और प्लस पाँच बराबर के इस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का पाँच, ठीक है। इसलिए एक्स बराबर माइनस पाँच ऊपर चला जाएगा और ये गुना में है इसलिए नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब इधर करेंगे तो x बराबर क्या हो जाएगा, प्लस का अंडर रूट दो जब बराबर के इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का अंडर रूट दो। अब यहाँ x का दो मान आ गया, माइनस पाँच बटा अंडर रूट दो और माइनस अंडर रूट दो, ठीक है। आप चाहें तो दोनों को एक साथ लिख सकते हैं, x बराबर माइनस पाँच बटा अंडर रूट दो कॉमा माइनस अंडर रूट दो, ठीक है। इसके बाद अतः दिए गए द्विघात समीकरण के दो मूल क्या है, माइनस पाँच बटा अंडर रूट दो कॉमा माइनस अंडर रूट दो है, और यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्ले लिस्ट में जाकर या नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।